हेलो दोस्तों, आज बात करेंगे अगर आपके पास State Bank of India bank का कोई भी एटीएम कार्ड है, डेबिट कार्ड है, या फिर अगर आप State Bank of India bank में एक नया सेविंग अकाउंट ओपन करने के बारे में सोच रहे हैं तो सबसे पहले आपको जानना चाहिए कि आपके लिए जानना ज़रूरी है कि State Bank of India bank में आपको कौन सा कौन सा डेबिट कार्ड दिया जाता है और डेबिट कार्ड का चार्जेस क्या क्या रहेगा। तो आइए मैं आपको बताता हूं कि State Bank of India bank में आप सेविंग अकाउंट खोलते हैं तो उसमें आपको उसमें आपको कौन सा डेबिट कार्ड दिया जाता है, डेबिट कार्ड का क्या क्या चार्जेस रहेगा। दोस्तों, जो बैंकों के डेबिट कार्ड एटीएम कार्ड होता है उसका जो भी चार्जेस होता है वो समय समय के बाद जो है बदलता रहता है या फिर बैंक उसको चेंज करती रहती है। तो अभी जो State Bank of India bank का जो डेबिट कार्ड एटीएम कार्ड का चार्जेस है वो मैं आपको बता रहा हूँ। तो अभी आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, मेरा मोबाइल का स्क्रीन आपको दिखाई दे रहा होगा, जिसमें यहाँ पे आपको डेबिट कार्ड के जितने भी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में डेबिट कार्ड है वो सभी डेबिट कार्ड के चार्जेस मैं आपको बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पे बात करते हैं कि डेबिट कार्ड का इशुएंस चार्जेस। इशुएंस चार्जेस क्या होता है कि जब आप State Bank of India bank में खाता खोलते हैं तो आपको एक डेबिट कार्ड दिया जाता है जिसे हम एटीएम कार्ड कहते हैं। तो एटीएम कार्ड का जब अप्लाई का एक फ़ीस होता है जिसे हम इशुएंस चार्ज कहते हैं, जब इशू होता है तो उसका भी चार्ज लिया जाता है। लेकिन ये डिपेंड करता है कि आपको कौन सा डेबिट कार्ड मिल रहा है, या फिर अगर आप अपने से कोई डेबिट कार्ड सेलेक्ट करते हैं तो उसके अकॉर्डिंग आपसे बैंक चार्ज करती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि डेबिट कार्ड का इशुएंस चार्जेस, जिसमें यहाँ पे क्लासिक डेबिट कार्ड जो कि एक नॉर्मल बेसिक डेबिट कार्ड होता है, सिल्वर या फिर ग्लोबल या फिर कॉन्टैक्टलेस डेबिट कार्ड, इसका कोई भी इशुएंस चार्जेस नहीं है। अगर आप classic debit card, silver debit card, global debit card लेते हैं तो इसका कोई भी इशुएंस चार्जेस नहीं है। यानी कि जब आपको बैंक प्रोवाइड करेगा तब आपसे कोई भी चार्ज नहीं लेगा, लेकिन एक साल होगा तब लेगा। तो आइए जानते हैं कि एक साल में कितना चार्जेस लेगा। तो यहाँ पे आप देखिए, उसी तरह से और भी डेबिट कार्ड है, जैसे कि अगर आप मान लीजिए क्लासिक या फिर सिल्वर या फिर ग्लोबल, ये कार्ड आपको नहीं चाहिए, कोई कस्टमाइज डेबिट कार्ड चाहिए या फिर आपको बढ़िया वाला एक एटीएम कार्ड चाहिए जिसमें ट्रांजेक्शन लिमिट अच्छा हो, तो उसमें यहाँ पे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया आपको काफ़ी सारा फीचर्स प्रोवाइड करता है। जैसे कि गोल्ड डेबिट कार्ड जिसका इशुएंस चार्जेस है सौ रुपये प्लस में अठारह percent G S T. Platinum debit card है जिसका चार्जेस है तीन सौ रुपये प्लस में जीएसटी, जो कि लगभग स्टेट बैंक ऑफ इंडिया अब यही कार्ड को इशू करती है, जो कि जो भी customer State Bank of India में अकाउंट ओपनिंग करती है तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में जो भी कस्टमर खाता खोलता है उनको लगभग जो है प्लेटिनम डेबिट कार्ड ही प्रोवाइड कर दिया जाता है, जिससे उनको तीन सौ रुपये इशुएंस चार्जेस वो ईजिली बैंक वाले ले लेते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों एनुअल मेंटेनेंस चार्जेस, यानी कि पूरे जब साल भर आप यूज़ करेंगे तब आपको कार्ड का चार्जेस क्या पे करना पड़ेगा। एक तो जब आप कार्ड को लेते हैं, इशू करते हैं, तब आपको चार्जेस लगते हैं, और जब आपका एक साल हो जाता है तब चार्जेस लगते हैं, जिसे हम कहते हैं debit card annual maintenance charges. तो यहाँ पे देखिए, अगर आपके पास क्लासिक डेबिट कार्ड है तो उसका चार्जेस है एक सौ पच्चीस रुपये।
साथ में सिल्वर या फिर global debit card, contactless debit card, इस तरह का डेबिट कार्ड है तो उसका भी चार्जेस है एक सौ पच्चीस रुपये प्लस में जीएसटी। तो ये काफ़ी एक रीजनेबल चीज़ है। अगर आप अगर बैंक जाते हैं और आप अगर बोलते हैं कि मुझे क्लासिक डेबिट कार्ड चाहिए या ग्लोबल डेबिट कार्ड चाहिए, सिल्वर डेबिट कार्ड चाहिए, तो बैंक से आपसे कोई भी इशुएंस फीस भी नहीं लेगी। साथ में आपका जो एनुअल मेंटेनेंस चार्जेस रहेगा वो भी काफ़ी कम रहेगा, एक सौ पच्चीस रुपये प्लस में जीएसटी। तो State Bank of India bank में खाता खोल रहे हैं तो आप ये कार्ड ले सकते हैं, लेकिन इस कार्ड में आपको ज़्यादा ट्रांजेक्शन नहीं मिलेगा। आप एक दिन में पच्चीस हज़ार रुपये ट्रांजेक्शन कर पाएंगे, तो ये कुछ जो है लिमिटेशन होता है। साथ में यहाँ पे बैंक ने और भी कई तरह के डेबिट कार्ड है, जैसे कि गोल्ड डेबिट कार्ड, तो इसका चार्जेस कितना है एनुअल मेंटेनेंस एक सौ पचहत्तर रुपये प्लस में जीएसटी। प्लेटिनम डेबिट कार्ड का इशुएंस चार्जेस था तीन सौ रुपये और एनुअल मेंटेनेंस चार्जेस है ढाई सौ रुपये, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। उसी तरह से प्रीमियम बिजनेस डेबिट कार्ड, यहाँ पे अलग-अलग तरह के डेबिट कार्ड आपको दिखाई दे रहे होंगे, जो कि इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप चाहें तो खुद से भी जाके देख सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने आपको बता दिया। अब दोस्तों जो अगला चार्जेस आता है वो आता है डेबिट कार्ड का रिप्लेसमेंट चार्जेस। मान लीजिए अगर आपका कार्ड है वो गुम हो गया, दोबारा आप रिप्लेस कराना चाहते हैं, वही कार्ड आप लेना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको चार्जेस देना पड़ेगा तीन सौ रुपये प्लस में अठारह परसेंट जी एस टी। अगर आप कोई भी आपका जो डेबिट कार्ड है उसमें पहली बार अगर आप पिन जनरेट करते हैं तो वो तो फ्री होता है, क्योंकि जब आप कैश विड्रॉ करेंगे तो उसमें आपको एटीएम का पिन की ज़रूरत होगा। लेकिन अगर आप पिन को दोबारा जनरेट करते हैं, डुप्लीकेट पिन या फिर उसे हम रीजनरेशन बोलते हैं, यानी कि एक बार आपने पिन भूल गए तो आपको दोबारा जनरेट करना होगा, तो दोबारा जनरेट करते हैं तो उसके लिए भी बैंक आपसे पचास रुपये का चार्ज करती है। साथ में इसके अलावा भी और भी कई तरह के चार्जेस होते हैं जो कि आजकल उतना एटीएम को कोई इस्तेमाल नहीं करता, ज़्यादातर लोग यूपीआई के थ्रू ही पेमेंट करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बैलेंस इंक्वायरी थ्रू एटीएम पच्चीस रुपये चार्जेस है। एटीएम कैश ट्रांजैक्शन विड्रॉल अगर आप लिमिट से पार करते हैं तो उससे आपको चार्जेस देने पड़ेंगे। तो ये सारे चार्जेस है। तो मैंने जो आपको मोटा-मोटी चार्जेस जो अभी करंटली जो ज़्यादातर एटीएम का यूज़ होता है, सत्तर परसेंट एटीएम का इस्तेमाल यूज़ होना बंद हो गया है एटीएम मशीन में। ज़्यादातर लोग यूपीआई से पेमेंट कर देते हैं, फ़ोनपे, गूगल पे, पेटीएम के थ्रू। तो मैंने आपको बता दिया मेन जो होता है वो है डेबिट कार्ड का इशुएंस, यानी एटीएम कार्ड का जब इशू होता है तो उसका कितना चार्जेस है और साल भर का कितना चार्जेस है। तो जो मैंने आपको डिटेल में बता दिया, अगर आप रिप्लेस करवाते हैं या फिर दोबारा पिन जनरेट करते हैं तो ये इंपॉर्टेंट है। तो मैंने मोटा-मोटी आपको सारे चार्जेस के बारे में बता दिए हैं। वैसे मैंने पूरा आपको डिटेल में बता दिया है, आपको यहाँ पे आने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। अगर आप स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में खाता खोल रहे हैं तो उसका डेबिट कार्ड चार्जेस क्या होगा, कौन सा डेबिट कार्ड मिलेगा, मैंने बता दिया। साथ में अगर आपके पास पहले से कोई State Bank of India bank का डेबिट कार्ड है तो उसका क्या चार्जेस लगने वाला है वो भी मैंने आपको बता दिया। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक करिए, चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब करके जाइए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।